कि नमस्कार साथियों साथियों जलन की अनुभूती एक ऐसा लक्षन चाहे वो किसी चीज़ से जलने के वज़े से तो जलन की अनुभूती होती है लेकिन बहुत बारी क्या होता है कि उस तरह की अनुभूती आपको किसी और वज़े से भी हो सकता है और उस समय में आपको कैं सब्सक्राइब करें वीडियो को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें अगर कुछ पूछने बतलाने जासा लगे तो कमेंट करें और अपने उन सब्सक्राइब करें वीडियो को सब्सक्राइब करें कि इस दवा का सबसे अवस्था और प्रदाह का सबसे जरूर चरित्रगत लक्षन है इसकी वह तेजी जिसे यह सरन वाली दसा में पहुंचता है यहां कहने का अर्थ है कि इसका सबसे मुख्य जो लच्षन है वो है इसका प्रदाही कवस्था इतना ज्यादा जलन इतना ज्यादा तकलीफ रहता है और इतना ज़्यादा तकलिफ कि वो सरन की इस्थिती में जा पहुंचता है यह प्रदाही कवस्था मामूली तोर से कई दिन तक निश्चित पत्पर बढ़ती जाती है पर जब यह दवा किसी जगह पर रख दी जाती है या भीतरी सेवन की जाती है अस्थानिक प्रदाहीक दसा बरी तेजी से आ जाती है इससे रोगी बरी तेजी से प्रचंड रूप से बिमार हो जाता है जहरीले प्रभावों में इसकी करी खुराकों से हमें भयंकर और डरावने लक्षन रिखाई देते हैं कि ओवरडोज ये रोग प्रूड फॉर्म का बात हो रहा है समुचा सरीर विधान विस्रिंखलित रहता है मुत्र नली पत का जटील लक्षन साधारंता प्रकट हो जाता है आरंभिक दसा में वह अंस पचंसील हो जाता है मानसिख लक्षन बहुत आश्चरेजनक होते हैं मानसिख लक्षन बतला रहे हैं कि इन लक्षनों में परिचालक लक्षन है चहरा लाल रहने के साथ चेतना का एकाएट छाय हो जाना एकाएट बिолжोस हो जाता है मन का विभ्रम विचार एकदम विश्रिंखलित हो जाते हैं और जिधर चाहते हैं उधर चले जाते हैं मानो वे किसी बाहरी प्रभाव में हो माथा गर्म, उनमत, प्रलाप गरस्त, अत्यधीक उत्तेजना और पुरोध के साथ चका चौंध लाने वाली या चमकीली चीजों से आवेस नए सीरे से उत्पन हो जाती है अत्वा स्वरी यंत्र को छूत या जलातंक रोग की तरह पानी पीने की चेस्टा करने पर आवेस बढ़ जाता है जलातंक रोग जैसा कि अपने हाइड्रोफर्मिनम में देखा है और अगर नहीं देखा तो आप इसी चैनल पर वीडियो देख सकते हैं उसके कहते हैं भय और विचारों की विश्रिंग खलता मतलब कि भय और विचारों और वो भी विश्रिंग खलता है मन अक्सर उन विश्रिंग की और दोर जाता है जो प्रदाही तवस्था का समर्थन करते हैं मन उस तरह की चीज़ों को करने का करता है जिससे कि और जादा उनका प्रॉलम बढ़ेगा मुत्रासय और जनेंद्रिया प्रदाहीत रहते हैं और उस अंस का रक्त संचय और उतेजना अक्सर कामवासना जागरित कर देते हैं जिससे कामुक विचार और कामुक उनमत्ता उत्पन हो जाती है प्रचंड कामुक उत्यजना प्रदाह के साथ रहने वाली एक वैसी उत्यजना जो उसी के सद्रिस विचारों से सम्मिलित रहती है कामेक्छा पागलों की तरह हो जाता है पुरुसों का लिंगो छ्वास दर्द भरा और प्रचंड रहता है लिंगेंद्रिय प्रदाहिक और जक्म भरी रहती है संगम के समय दर्द होता है संगम यानि की कोईशन के दौरान तथा पी कामोनमाद प्रचंड रहता है प्रगल्भता और पवित्र भासा बेचैनी जिसके अंत में क्रोध होता है बेचैनी से बरावर हिलाया डुलाया करती है कामोन मत्तता के साथ क्रोध और प्रलाप सम्मिलित रहता है कैंथ्रिस का इस तरह का मांसिक चरित्र हायोस्यामस, हासफोरस और सिकेली कौर के सद्रिस रहता है एक प्रचंड सन्नी पाती कवस्था, कामसंबंधी विचार और बातचीत जिसके साथ सम्मिलित रहती है किसी किसी समय प्रलापा वस्था में वह असलील गाने गाता है और मानव जनेंद्रियां, पिसाब और मल के संबंध में बरबराता है उस विस है कि एक दहसत भरी बकवाद, जिस पर जब तक स्वास्थ नस्ट न हो जाता, तब तक कोई बात नहीं करता पर रोग में पवित्र, सैयम, सील मनुस्य, कुमारियां ऐसी बाते बोलती है, जिने सुनकर अस्चर होता है कि यह भासा उन्होंने कहां से सीखी ऐसे रोगी रहने पर सुसुरसा करने वाली तथा चिकिट्सक के अलावा सब को उस कमरे से निकाल देना चाहिए मैंने एक प्रेम मै माता को रोते और हाथ मल मल कर कहते सुना है हाँ, मेरी पुत्री ने यह भासा कहां से सीखी पर पुत्री को दोस्ट देना व्रिथा है यह तो मुत्रपत या मासिक रजासराव की क्रिया है जो सर्दी या खुली हवा लग जाने के कारण उत्पन्न हो जाती है तथा माता की अपनी कन्या को रजासराव क्रिया को समझा देने की और समर्थता के करण उत्पन्न हो जाती है एक बहुत मुखे चीज है और पहले के समय में सो सकते हैं कि क्या इस्तिती रहा होगा आज तो फिर भी लोग समझा पाते हैं इसमें किस तरह का डिंबास है और जरायू का या बाहभाग का प्रदाह रहता है पेसाब में जलन होती है और बाहरी अंगों की प्रदाही कवस्था उत्पन कर देती है अत्वा पेसाब रुख जाता है और उन्मत्तता पैदा हो जाता है केंथरिस ऐसा ही है उसके कहते हैं फारने छेदने की तरह नस्तर देने की तरह प्रचंड सिर्दर्द मानो छुरी मारा जा रहा हो एक प्रदाहित अवस्था जो बहुत प्रचंडता से मन पर अधिकार जमा लेती है माने हिटिक का स्थिती बता रहे हैं कि किस तरह का हो सकता है इस दवा में सर्वत्र जलन है माथे में जलन टपक और छुरी मारने की तरह दर्द चेतना रहित तथा मानसिक दसा में प्रलाप सिर्के पार्सव देश में जलन माथे के पिछले भाग में तथा सिर्के बगल के भा बहार होता है, सिवा उनके जो सीर और मन के लच्छनों के साथ उखपन होती है, बड़े बड़े छालों के साथ मुख मंडल का विसर्ग, ओठों में जलन और समस्त वायू मंडल पीला पीला दिखाई देता है, आखों में जलन या यंत्रना, आख का विसर्प जिसकी सरने की प प्रबहाव फैला देते हैं इस अवस्था में रस्टक्स का विशेस गवार होता है पर यदि यह बहुत ही प्रचंड हो तो कैंथ्रीस अक्सर अधिक निर्देशी तथा रस्टक्स से ज्यादा उप्योगी भी होगा रस्टक्स में जलन और चाले होते हैं पर कैंथ्रीस में आपके दो बार देखने जाने की बीच में ही विसर्प काला या धुमयला हो जाएगा मतलब आप दो बार एक से दूसरा बार जब देखने जाते हैं उसी बीच में जो विसर्प होगा उसके डिफर हो जाएगा उसके कलर में उसके अपिरेंस में डिफरेंस दिखेगा आपको एक बहुत तीवर परिवरतन हो जाएगा और ऐसा मालूम होगा कि सरन आरंब हो गई है विसर्प के अस्थान पर तथा उसके चारों और के चमरे में जलन होती है छूने से भी जलन होती है पर रस्टक्स में ऐसा नहीं होता कैंतरीस में यदि छोटे-छोटे छाले भी छूने दिये जाते हैं तो वहां आग की तरह जलने लगते हैं छूने पर उध्वेदों में जलन होता है चाहे कितने ही हलके भाव से चुआ जाए अर्थात वैसा उद्भेद जैसा दवा उत्पन कर सकते हैं कि केंथरी स्काने के बाद किस तरह का उद्भेद निकल सकता है केंथरी से रॉप और में या कहां कि प्रूबिक सेलक्षन वो बतला रहे हैं तो इतम उसी तरह जवाब करते हैं रोगी एक अवस्था में प्रवेश करता है पीला हो जाता है चहरा धसा हुआ और मुर्दे की तरह का हो जाता है यह निमने स्रेनी की बीमारी है यहां तक की सरन रोग और आतों का भयंकर प्रदाह नेक्रोडिक टाइप का इसके प्रॉब्लम्स होते हैं प्रदा की समता आ जाती है फेफरो का प्रदा सरने वाले ढंग का अवसनता और फेफरो में बीमारी रहती है वह आग की तरह जलता है और तुरंत ही उसमें मुर्दे जैसी गंद भरा पतला खुन मिला पानी की तरह बलगम आने लगता है यह बीमारी अदभुत तेजी से आ पहुचती है और थोरी ही देर में वह मर जाएगा नाक सिकुरी रहती है और पेसाब रुक जाता है मुझे एक रोगी याद है जो भहुत देर राद तक सराप पीकर निकला था जैसी अवस्था मैंने उपर बताई है उसी अवस्था में साम को उस रोगी को मैंने छोड़ा था उसके मुह से खुन मिला लार्चू रही थी वह मर रहा था एक ही रात में उसकी वह अवस्था हो गई थी सराब पीने के समय वह करीब करीब जम सा गया था यह सवेरे के पहले या तो कैंथरिस या मृत्यू थी पर सवेरे तक उसे जंग की तरफ बलगम आने लगा और वह जल्दी ही आरोग्य हो गया अरसेनिक में फेफरों में जलन होती है उसमें काला बलगम आता है बेचेनी और घबरहाट के साथ नीमोनिया के चिन मौजूद रहते हैं तथा आरसेनिक दूसरे लक्षन भी पाए जाते हैं आरसेनिक उसे तुरंत आरोग्य कर देगा इन प्रचंड दवाओं के उन रोग्यों के लिए जरूरत रहती है जो तुरंत मरने वाले रहते हैं कंट में जलन के साथ तेज प्यास कंट और पकासे में जलन सब तरह के तरलों से अनिक्षा रहने के साथ प्यास अर्थात मूह और कंट की लालसा मांसी कवस्था के विप्रीत रहती है कंट में पानी पीने की इच्छा पर मन में अनिक्छा मतलब की गरदन पुझ रहा है की पानी पीने लेकिन मन नहीं कर रहा है पानी पीने का पाकासय पाइलोट्स पाकासय का नीचे की और मुह अनद्वारी तथा तलपेट में प्रचंड जलन तलपेट फूला और डबडबाया रहता है नस्तर देने की तरह जैसे कि मतलब काटा गया हो काटने और छुरी धसाने जैसा दॉडज जहां कहीं आतो की तेजी से खूलमिले दस आतो और पकासे से आते हैं इसी तरह पाणी जैसा खूलमिला स्राव आखों से भी होता है और जहां कहीं यह पानी की तरह तरल चमरे से सटता है या लगता है वहीं जलन होती है और खालो धर जाती है खुल मिला पेसाब उसके यूरिनल सिंट्रम साते हैं कि पेसाब करने के समय ही पेखाना लगाना, रोगी पेखाने में जाकर बैठ जाएगा, मल मुत्र का भयानक वेग होगा, सोचेगा कुछ बुंद पेसाब या कुछ ज्यादा खुन मिला दस्त हो जाए तो अराम मिले, पर उसे अराम नहीं मि मतलizada की खाली रहेगा अगर तभी पूठन और वेग नहीं रहेगा अक्सर मुत्रासान बहरागाने पर मतरासर into रहता है, पेसाब का रुखना, पेसाब नहीं होता अथवा एक या दो बुंद चूप परता है, मुत्रसामी में भयादा या टुषाब निकल जाएगा पेसा कि बहुत बड़ी दवा मतलब स्टोन की स्टोन की खास करके और इस तरह के स्टोन की बहुत बड़ी दवा है और इसका बहुत लग मतलब ऐसा समझे कि दुनिया में अगर केंथ्री का ही सिर्फ उप्योग किया जाए तो मैं आपको बतला सकता हूं कि 60-70% पत्थर के केस जो है तो सिर्फ केंथ्री खाकर के 2-3 महीने में ठीक हो जाएंगे बस लोगों तक awareness नहीं है इसलिए मैं आपसे करता हूं कि इसको फैलाईए इसको ज्यादा ज्यादा लोग त साथ नस्तर देने या छूरी से काटने की तरह मुत्रासय ग्रीवा में दर्द भिन भिन दिशाओं की ओर छिटकता है बार बार पेसाव लगने के साथ भयानक दर्द लगतार पूथन एक चिंता की अवस्था और उनमत्तता आ जाती है बहुत प्रचंड बीमारी और रोगी को कम तेजना अर्थात बहुत अधिक लिंग में करापन आने के साथ मलमूत्र का वेग होता है समाश्त मूत्र यंत्र तथा लिंगेंध्रिया प्रदा और सरन की अवस्था में रहती है पेसाब करने के समय मुत्रासाय में जलन और जननेंद्रियों के पास खुन का पेसाब आग की तरह जलता है पेसाब का रुक जाना या बंद हो जाना ऐसा बहुत कम होता है कि किसी सुजात के रोगी को इसतर नली में, पूठन और जलन के साथ इसतर हमर्डा हो। पर यदि ऐसा रोगी हो तो यही दवा निरदेशित होती हैं। इस दवा का स्वरूप है तेजी और जल्दी। यह ऐसा दर्द और उत्तेजना उत्पन करती है। जैसे किसी गुसरी दवा में है ही नहीं। इसके बाद ही आता है मर्कुरियस पोरोसाईवस यानि कि मर्कौर। इस्तियों के सभी अंगों में अत्यधीक स्पर्स असहिस्नुता रहती है। इसके साथ ही इसके सब लक्षन रहते हैं तो इसका प्रयोग होने के बाद गर्भासय का स्वभाविक आरंभ हो जाता है। और जिली को निकाल देता है। छेद करने की तरह प्रचन्ड दर्द या मुत्रपिंड और पीठ की रहसे होता है.. कमर गुर्दा और तलपेट में दर्द पेसाब करने के समय दर्द जिससे वह एक बुंद पेसाब निकालने पर भी वफुत कराता और चीखता है यह जलन मत्लब ऐसा जर्ण की जल रहा हुँ वाकई में जैसक की आग लगा हुआ है उस तरह का जलन बिल्कुल आग सा जलन और बहुत वाईलेंट जो सिंटम्स होते हैं इसके होते और बहुत तैजी से इसके स्टम्स अटैक आग तो यह सारी जानकारी थी साथ यो जो डॉक्त केंटर ने अपने मेटरिया मेट का और लेक्षर में केंटरी के बारे में बतलाई हैं असा करते हैं कि वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें शाथ यो कुछ भी पूछने बतलाने जैसा कि लगे तो कमेंट करें अगर मुझसे किसी करने के शॉवाब करना चाहें तो हम इंबर्सीप ज्याइन कर सकते हैं जो आपको बहुत तेजी से दालने वाला हूं और उसके साथ सोड्स में ही आपको अलग-अलग दवाएं दवाओं का मूल जो 4-5-10 main redline symptoms होते हैं और ऐसे characteristic symptoms जो कि patient पूर होने ही चाहिए है जिसे कि हम तेजी से categorize कर सके medicine को कि इस patient को वो medicine देना है या नहीं देना है तो इस तरीका से categorize करके मैं अलग तरह काई कहें कि मेडिका बनाने का प्रयास कर रहा हूं तो उसमें आप लोगों का साथ चाहिए होगा और बहुत सारा काम है हुमिपैथ की जगहते हैं बहुत काम करना है तो आप लोगों का मदद उसमें लएगा तो फिर वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने उन सभी साथ यह साथ से जरूर कर लें जो ह उनको इस तरह के लोगों तक कि जनकारी पहुंचे तब तो फिर आम जनता में वह पहुंचा पाएं तो इसी के साथ साथ यह वीडियो को करते हैं समाप मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद